हेलो, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम प्रियंका है और स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज की रेसिपी है मटर बड़ी की सब्ज़ी। आलू मटर, पनीर मटर आपने बहुत बार बनाया होगा, खाया होगा। एक बार ये मटर बड़ी ट्राई कीजिएगा, अगर आपको बड़ी पसंद है तो ज़रूर बना के देखिएगा, बहुत पसंद आने वाली है आपको ये रेसिपी। तो चलिए हम सब्ज़ी बना लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पे एक कप मटर लिए हैं और आधा कप बड़ी लिए है। ये उड़द दाल की बड़ी है, रेडीमेड है। अगर आपके पास होममेड बड़ी है तो और बहुत अच्छी बात है। और कोई भी बड़ी ले सकते हैं, उड़द दाल, चना दाल, मूंग दाल, जो भी बड़ी आपके पास है ना उसे ले सकते हैं। गैस पे एक प्रेशर कुकर चढ़ाया है, इसमें डालेंगे एक चम्मच तेल। तेल गर्म हो जाएगा तो इसमें बड़ी डाल देंगे। बड़ी को थोड़ा सा फ्राई करना है हमें। गैस का फ्लेम यहाँ पे स्लो और मीडियम के बीच रखिएगा। हल्का सा बड़ी का कलर चेंज हो जाए तब तक हम इसे भून लेंगे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं बड़ी बहुत अच्छे से भुना चुका है। तो अब हम इसे निकाल लेंगे, एक बाउल में निकाल के रखेंगे और उसके बाद उसमें हम पानी डाल देंगे। पानी में हमें बड़ी को रखना है, इससे बड़ी आपका सॉफ्ट बना रहेगा। तो बस पूरे बड़ी को हम यहाँ पे निकाल लिए हैं, इसमें पानी डाल देते हैं। इतना पानी डाल दीजिए कि ये बड़ी डूब जाए अच्छे से। तो अब इसे हम साइड में रख देंगे और सेम प्रेशर कुकर में थोड़ा सा तेल और ऐड किए हैं, एक चम्मच जीरा डाले हैं, एक चौथाई चम्मच इसमें हींग डालेंगे और अब इसमें एक बड़े साइज़ के प्याज को महीन चॉप करके डाल लिए हैं। प्याज को हमें भूनना है सॉफ्ट होने तक, तो गैस का फ्लेम मीडियम रख सकते हैं। चलाते हुए आप इसे भून लीजिए। जब प्याज 50 परसेंट भुना जाएगा तो इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर लेंगे। तो यहाँ पे आधे चम्मच के करीब अदरक लहसुन का पेस्ट डाले हैं और अब हम इसे भी भून लेंगे प्याज के साथ। अदरक लहसुन के पेस्ट का कच्चापन निकल जाए तब तक आप इसे भून लीजिएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं प्याज, अदरक लहसुन का पेस्ट सब भुना गया है। तो सूखे मसाले ऐड करेंगे, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और टेस्ट के अनुसार नमक डाल लेंगे। अब इसे कुछ सेकंड के लिए हमें भून लेना है। सूखे मसाले जब भी आप भूनें गैस का फ्लेम कम रखिएगा। और अब इसमें हम डाल देंगे टमाटर। तो यहाँ पे एक बड़े साइज़ के टमाटर को महीन चॉप करके हम डाल लेंगे। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। नमक हम पहले डाल चुके हैं तो बस इसे अच्छे से मिक्स करना है और फिर थोड़ी देर के लिए कवर कर देंगे। दो ढाई मिनट के लिए आप इसे कवर कर दीजिए और फिर गैस का फ्लेम यहाँ पे भी आप कम ही रखिएगा, इससे टमाटर बहुत अच्छे से पक जाएगा। तो करीब दो ढाई मिनट हम इसे ढक के पकाए हैं और अब इसे हम मैश करते हुए भून लेंगे। मसाले को मिलाते हुए आप भून लीजिए। और यहाँ पे मसाला बहुत अच्छे से भुना गया है तो अब इसमें हम डाल देंगे मटर।
मसाले को इतना ही भुनना है, मसाले से तेल अलग हो चुका है तो इसमें हम मटर डाल देते हैं। मटर को मिलाते हुए थोड़ी देर भून लेंगे मसाले के साथ। तो एक डेढ़ मिनट आप फिर से इसे भून लीजिए, मटर को मसाले के साथ मिलाते हुए भून लीजिए। उसके बाद इसमें हम डाल देंगे बड़ी। तो यहाँ पे मटर भी भुना गया है तो अब इसमें हम बड़ी डाल देंगे और बड़ी में जो पानी है ना उसके साथ हमें यहाँ पे डालना है। और इसके अलावा आपको जैसा ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से यहाँ पे पानी और ऐड कर सकते हैं। हम यहाँ पे थोड़ा सा पानी और डाल लिए हैं, इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और यहाँ पे हम इसमें डाल लेंगे कसूरी मेथी। थोड़ा सा ज़्यादा कसूरी मेथी हम यहाँ पे डाल रहे हैं, अगर आपको पसंद है तो डालिएगा, बहुत अच्छा टेस्ट आता है इससे। और बस इसे मिक्स करेंगे, बंद कर देंगे प्रेशर कुकर को और एक ही सीटी हमें लगाना है क्योंकि बरी भी बहुत जल्दी पक जाता है और ये हरा वाला मटर भी बहुत जल्दी पक जाता है। तो यहाँ पे एक सीटी हम लगाए हैं और इसके प्रेशर को खुद से निकलने दिए हैं, चेक कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मटर तो पक ही गया है, एक बरी भी आप चेक कर लीजिए, अगर नहीं पका है तो एक सीटी और लगा लीजिए। तो यहाँ पे हम चेक किए हैं और बरी बहुत अच्छे से पक चुका है। तो यहाँ पे हम आपको एक तोड़ के दिखा देते हैं, देख सकते हैं आप बहुत अच्छे से बरी पक चुका है। तो बस सब्जी तैयार है। यहाँ पे इसमें हम डाल लेंगे गरम मसाला पाउडर और ढेर सारा कटे हुए धनिया का पत्ता। अगर आपको पसंद है तो ज़रूर डालिएगा धनिया का पत्ता। और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे, थोड़ी देर के लिए कवर करके रख देंगे ताकि धनिया का पत्ता और गरम मसाला का फ्लेवर सब्जी में अच्छे से आ जाए। तो बस दो तीन मिनट के लिए आप इसे कवर करके छोड़ दीजिए और दो तीन मिनट बाद सब्जी आपका कुछ ऐसा दिखेगा। तो बस इसे सर्व कर लीजिए, बहुत ज़्यादा टेस्टी मटर बड़ी की सब्जी बनके तैयार है। ट्राई कीजिएगा और हमें बताइएगा कि कैसा लगा रेसिपी। रेसिपी अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल का बटन भी प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा हर वीडियो आपके पास पहुंच सके। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। Thank you. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक और अच्छी सी रेसिपी के साथ।